आज की इस एपिसोड में डिस्कस करने वाले हैं इन्फोसिस स्टॉक के बारे में। और इन्फोसिस स्टॉक में इस समय आप देखेंगे तो टेक्निकली क्या पाएंगे कि एक हायर हाई हायर लो का ट्रेंड दिख रहा था, यहाँ से कंटिन्यूअस ब्रेकआउट हुआ, फिर रिजल्ट के बाद एक बड़े गैप डाउन के साथ इसने आ, ट्रेंड जो देखेंगे बड़े गैप डाउन के साथ इसकी ओपनिंग हुई थी और इस समय अगेन 1310 के लेवल को सस्टेन कर रहा है। तो एक छोटे से एसएल के साथ चाहें तो इस स्टॉक में लॉन्ग कर सकते हैं, जहां बड़ा टारगेट भी आपको दिख सकता है 1440 से 1400 1520 तक के लेवल्स। इसके साथ देखें आ, कुछ न्यूज़ इन्फोसिस में है नहीं तो मेनली टेक महिंद्रा को देखेंगे तो इस समय इसमें भी बड़ी गिरावट दिखी, लगभग सभी IT stock में गिरावट दिखे इन्फोसिस के रिजल्ट के बाद। और यहाँ देखेंगे आज टेक महिंद्रा के रिजल्ट रहे, एस्टिमेटेड के काफ़ी वीक नंबर रहे, जो एस्टिमेटेड नंबर था उसको भी कंपनी ने बीट नहीं कर पाया। और जो यहाँ देखेंगे कंपनी ने जो नंबर्स एक्सपेक्ट करे थे 1123 करोड़ प्रॉफिट, रेवेन्यू 1300 492 करोड़, लेकिन जो प्रॉफिट रहा है वो थ्री डिजिट के प्रॉफिट रहे, रेवेन्यू भी एक्सपेक्टेशन को मीट नहीं कर पाया। और जब इस प्रकार के नंबर हों तो फिर थोड़ी गिरावट दिख सकती है। यहाँ देखेंगे जो ईटी नाउ के जो पोल थे उसको भी बीट नहीं कर पाया है और ये थोड़ी गिरावट का सामना करते दिख सकते हैं। यहाँ ये एक मेजर सपोर्ट जोन है और 1110 के लेवल को ब्रेकडाउन करता है तो नीचे देखेंगे तो 1060 का ही एक मेजर सपोर्ट है। टेन वन थाउजेंड और वन थाउजेंड सिक्सटी तक के लेवल्स डाउन साइड में दिख सकता है। लेकिन याद रखें 1180 के ऊपर अगर स्टॉक जाता है, कई बार हमने देखा है कि रिजल्ट नहीं बेटर होने के बाद भी स्टॉक में बड़ा ट्रेंड दिखता है क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक ब्रेकडाउन हो चुका है। तो 1170 आप मान लें, इसके ऊपर आप चाहें तो लॉन्ग कर सकते हैं। और अगर 1120 को ब्रेकडाउन करता है नीचे की तरफ तो 1060 और 10 यानी 1000 तक के डाउन साइड भी इजीली दिख सकता है।